पंजाब में अगले साल फरवरी में यानी पांच महीने बाद विधानसभा चुनाव होने हैं। पंजाब में अकाली दल ने ऐलान किया है कि अगले विधानसभा चुनाव में पार्टी जीती तो उप मुख्यमंत्री दलित समाज से होगा, डिप्टी सीएम। BJP का कहना है कि वो जीते तो पंजाब का मुख्यमंत्री दलित होगा। आम आदमी पार्टी कैंप अभी तक अपना संभावित सीएम चेहरा जनता के बीच डिक्लेयर नहीं कर पाई। इस बीच कांग्रेस ने खेला कर दिया है। अमरिंदर सिंह के इस्तीफे के 24 घंटे के अंदर कांग्रेस ने एक दलित विधायक को राज्य का मुख्यमंत्री बना दिया और इस तरह पंजाब को पहला दलित सीएम मिल गया। एक सीनियर कांग्रेसी नेता ने एक अखबार के संवाददाता को कहा कि सभी पार्टियां दलित नेताओं को बड़े से बड़ा पद देने की बात कर रही थीं अगले चुनाव में अगर वो जीती तो, लेकिन कांग्रेस ने तो दलित सीएम ही बना डाला। तो उन्नासी साल के अमरिंदर सिंह की जगह पंजाब के नए मुख्यमंत्री अट्ठावन वर्षीय तीन बार के विधायक चरणजीत सिंह चन्नी ने शपथ ले ली है, जिनके बारे में दूर दूर तक अटकलें भी नहीं थी अड़तालीस घंटे पहले। आखिर वो चरणजीत सिंह चन्नी मुख्यमंत्री कैसे बने? क्या हुआ अमरिंदर सिंह के इस्तीफे और दिल्ली से नए मुख्यमंत्री के ऐलान के बीच? इस पर तफसील से बात करूंगा आगे, मगर यहां आपको चन्नी के बारे में, नए सीएम चरणजीत सिंह चन्नी के बारे में सिर्फ इतना बता दूं कि वो बेहद गरीब परिवार से आते हैं और जीवन के अपने संघर्ष के दिनों में उन्होंने मजदूरी भी की हुई है। लेकिन विपक्षी बीजेपी ने नए सीएम पर हमला किया, उन पर पुराने मी टू के आरोप की याद दिलाई और पार्टी पर तंज कसा कि राहुल गांधी की कांग्रेस ने ऐसे शख्स को पंजाब का मुख्यमंत्री बनाया। मगर कांग्रेस ने पलटवार किया कि बारह राज्यों में शासन करने के बावजूद बीजेपी किसी भी राज्य में आखिर दलित मुख्यमंत्री क्यों नहीं बना पाई।
हिंदुस्तान में सरदार चरणजीत सिंह चन्नी अब अकेले दलित मुख्यमंत्री हैं किसी भी प्रांत के। बारह के करीब या शायद उससे भी अधिक राज्यों में भाजपा का शासन है। चरणजीत सिंह चन्नी जी को लेकर तो आलोचना करते हैं, भारतीय जनता पार्टी के पेट में दर्द है, कभी आ, किसी बात को लेकर कभी छींटाकशी करके वो चरणजीत सिंह चन्नी और दलितों का अपमान करने की कोशिश और साजिश कर रहे हैं। पर यह तो बता दें मोदी जी, दलितों के नाम पर वोट तो मांगते हैं, पर क्या आपने हिंदुस्तान में किसी दलित को मुख्यमंत्री बनाया भाजपा शासित प्रदेश का?
नमस्कार, मैं हूं आपका NewsBaaz Prabhat Shunglu। मेरा आज का सवाल, क्या पंजाब में दलित सीएम बनाना कांग्रेस का मास्टर स्ट्रोक है? अपने जवाब हाँ या ना में जरूर दीजिएगा। जाहिर है, एक दलित नेता को सीएम बनाए जाने के फैसले से कांग्रेस विपक्षी दलों के एजेंडे को उन्हीं के नाक के नीचे से चुरा कर ले गई है। पंजाब में बत्तीस फीसदी दलित वोटर्स हैं, रामदासी दलित अकेले चौदह फीसदी हैं। चरणजीत सिंह चन्नी रामदासी दलित हैं। फिर मजहबी सिख भी लगभग इतने ही हैं और रविदासी दलित भी हैं। जाट वोटर करीब बीस फीसदी हैं और पंजाब की राजनीति में जाट नेताओं का ही दबदबा रहा है। अमरिंदर सिंह खुद जाट नेता और पटियाला के राजघराने से ताल्लुक रखते हैं वो तो। लेकिन बत्तीस फीसदी दलित समाज से कभी किसी पार्टी ने सीएम नहीं बनाया पंजाब में। इसलिए चरणजीत सिंह चन्नी के सीएम बनाए जाने का फैसला राज्य की राजनीति में मील का पत्थर है। क्या यह फैसला खेमों में बटी पंजाब कांग्रेस को जोड़ पाएगा? वैसे कांग्रेस ने वोट बैंक को साधने के लिए, सभी वर्गों को हित के हित को साधने के लिए हर वर्ग को खुश रखने की कोशिश की है। इसलिए चन्नी के साथ साथ दो उप मुख्यमंत्री भी बना दिए गए हैं, सुखजिंदर रंधावा और ओम प्रकाश सोनी। दलित सीएम, दो डिप्टी सीएम, यानी वोट बैंक को साधते हुए एक सटीक समन्वय बिठाने की कोशिश की गई है। लेकिन अभी से सवाल उठने लगे हैं कि अगले चुनाव में कांग्रेस का चेहरा कौन होगा, चरणजीत सिंह चन्नी या फिर नवजोत सिंह सिद्धू जो कि प्रदेश अध्यक्ष है। कांग्रेस अभी इस सवाल का सीधा जवाब देने से बच रही है, इसलिए बीच का रास्ता निकाल लिया कि दोनों ही नेता पार्टी का चेहरा होंगे।
संगठन के प्रमुख और मुखिया सरदार नवजोत सिंह सिद्धू हैं। कांग्रेस की सरकार के मुखिया और चेहरे सरदार चरणजीत सिंह चन्नी हैं। और ये दोनों हमारे मित्र कांग्रेस के सब नेताओं के साथ मिलकर, आखिरी पंक्ति में खड़े हर कार्यकर्ता के साथ मिलकर पंजाब का चुनाव मिलकर लड़ेंगे। यही वास्तविकता और सत्य है मेरे मित्र।
ये तो खैर अगले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस का प्रदर्शन तय करेगा कि पार्टी एकजुट होकर लड़ पाती है या नहीं, क्योंकि बहुत कुछ अमरिंदर सिंह पर भी निर्भर करता है कि वो कहीं कुछ ऐसा ना करें, कोई ऐसा दांव ना खेलें जिससे पार्टी को चुनाव में नुकसान उठाना पड़े। हालांकि ऊपरी तौर पर अमरिंदर सिंह ने चरणजीत चन्नी को अपना आशीर्वाद दे दिया है और ये वही चरणजीत चन्नी है जो कभी अमरिंदर के कैबिनेट के सहयोगी थे, मगर हमेशा विरोधी खेमे के माने गए। लेकिन चन्नी का सीएम बनाया जाना भी दिलचस्प रहा। अब मैं आपको तफसील से वो पूरी कहानी बताता हूं। अमरिंदर के इस्तीफे के बाद कांग्रेस विधायक दल की बैठक भी हुई। अगला मुख्यमंत्री कौन हो चुना जाएगा। जो चार नाम फ्रंट रनर थे उसमें चन्नी का नाम दूर दूर तक कहीं नहीं था। सिद्धू के अलावा सुखजिंदर रंधावा, सुनील जाखड़ और प्रताप सिंह बाजवा का नाम आगे चल रहा था। लेकिन जैसा पहले भी होता आया है, कांग्रेस पार्टी में राज्य इकाइयां खुद फैसला नहीं कर पाती और अंत में फैसला हाईकमान पर छोड़ दिया जाता है और फैसला हो भी जाता है तब भी हाईकमान को वीटो का अधिकार होता है। अमरिंदर सिंह के इस्तीफे के बाद भी यही हुआ। अमरिंदर के खिलाफ बगावत का झंडा बुलंद करने वाले नवजोत सिंह सिद्धू को कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष बना ही चुकी थी अभी कुछ हफ्तों पहले। अमरिंदर का सीएम पद से इस्तीफा सिद्धू कैंप की भी जीत मानी जा रही है। तो क्या सिद्धू प्रदेश अध्यक्ष बनने के लिए वर्चस्व की लड़ाई लड़ रहे थे, केवल प्रदेश अध्यक्ष बनने के लिए? जाहिर है वो मुख्यमंत्री भी बनना चाहते थे। सारा खेल, सारे दांव उन्होंने इसी करके रचे। लेकिन इस मामले में उनकी दाल नहीं गली, क्योंकि जाट नेता सुखविंदर सिंह रंधावा भी फ्रंट रनर माने जा रहे थे, लेकिन वो सिद्धू के लिए मुसीबत बन सकते थे। इतने सारे सीएम पद के दावेदार थे कि विधायक दल की बैठक में कोई सहमति बनना मुश्किल था। पूर्व लोकसभा अध्यक्ष बलराम जाखड़ के बेटे सुनील जाखड़ का भी नाम आया, मगर फिर रंधावा ने कहा कि हिंदू नेता हो तो अंबिका सोनी हो। सिद्धू भी इसके लिए तैयार थे। कांग्रेस को भी लगा कि पार्टी को सोनी के नाम पर आपत्ति नहीं होगी, मगर जब पार्टी ने अंबिका से संपर्क साधा तो उन्होंने पद लेने से मना कर दिया कि पंजाब का मुख्यमंत्री कोई सिख नेता ही होना चाहिए। यानी देख रहे हैं आप, कांग्रेस में ही सीएम पोस्ट के लिए भयंकर खींचतान चल रही थी। सिद्धू रंधावा के पर काटने में लगे थे, रंधावा जाखड़ के। और देखिए अभी तक कहीं भी चन्नी का नाम नहीं आगे आया।
अपनी दाल गलती ना देख सिद्धू ने फिर दलित कार्ड खेला, क्योंकि चन्नी भी एंटी अमरिंदर खेमे के थे जैसे सिद्धू। दलित नाम पर कॉम्प्रोमाइज हुआ और सिद्धू चरणजीत सिंह चन्नी के पक्ष में बैटिंग के लिए उतर आए। उनकी ये मुहिम रंग लाई। कोई कह रहा है कि फैसला दरअसल राहुल गांधी का था। रिपोर्ट तो यह भी कि चन्नी के खिलाफ भी कांग्रेसियों का एक बड़ा धड़ा काम कर रहा था कि वो सीएम ना बनाया जाए, लेकिन कांग्रेस ने बन बना लिया था। अब वहीं पंजाब के नए दलित सीएम पर सबसे पहली और कटाक्ष भरी प्रतिक्रिया आई यूपी की पूर्व मुख्यमंत्री और बहुजन समाज पार्टी नेता मायावती की। वैसे तो उन्होंने स्वागत किया चन्नी का सीएम बनाया जाना, लेकिन हमला किया कांग्रेस पर। मायावती पंजाब में <clears throat> अलायंस में है, किसके साथ? अकाली दल के साथ। अकाली दल का बीजेपी से साथ छूट चुका है, ये तो आपको मालूम ही। तो मायावती ने कहा ये सब तो कांग्रेस का छल है, दिखावा है, कांग्रेस तो इसकी पुरानी खिलाड़ी है गिमिक्स की। क्या कांग्रेस के चुनाव जीतने पर भी चन्नी सीएम बने रहेंगे? ये बड़ा सवाल है। क्या मायने हैं पंजाब के पहले दलित मुख्यमंत्री बनाए जाने के? क्या पंजाब में कांग्रेस का यह फैसला आगामी उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के चुनाव को भी प्रभावित करेगा? यह भी बड़ा दिलचस्प होगा देखना, क्योंकि अगले साल उत्तर प्रदेश के भी चुनाव हैं, उत्तराखंड के भी हैं और पंजाब के भी हैं। इसलिए मेरा आज का सवाल, क्या पंजाब में दलित सीएम बनाना कांग्रेस का मास्टर स्ट्रोक है? अपने जवाब हाँ या ना में जरूर दीजिएगा। तो ये थी आज की NewsBaazi। फिर मिलेंगे एक नई NewsBaazi के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।